तो टेंथ क्लास का हिंदी का पेपर हो गया ख़त्म एंड हंड्रेड परसेंट आपने पेपर फोड़ दिया होगा, क्योंकि पेपर जो आया था वो इजी लेवल का आया था। जो भी मैंने आपको गुड न्यूज़ बता दूं, जो भी मैंने आपको यहाँ पर क्वेश्चंस बताए थे वो यहाँ पर क्वेश्चंस आए, ओके। एंड इजी लेवल के जो भी मैंने आपको टॉपिक समझाए थे कि यही टॉपिक आपको आने वाला है, वो टॉपिक्स यहाँ पर आए एंड जो पेपर था वो ईजी लेवल का था। तो इस वीडियो में हम यहाँ पर पेपर का पूरा सोल्यूशन देखने वाले हैं। एंड मैं हिंदी में वीडियो क्यों बना रहा हूँ, क्योंकि हिंदी का पेपर है एंड सभी के ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स तक वीडियो पहुँचे, उनको समझ में आए सोल्यूशन, इसलिए हिंदी में हिंदी में यहाँ पर मैं बता रहा हूँ, नहीं तो हमारी आपली मराठी जिंदाबाद। ओके विद्यार्थी मित्रांनो, चला बघूया या व्हिडिओमध्ये हिंदीचं पूर्ण सोल्यूशन बघा। चलिए पूरे पेपर का हम सोल्यूशन यहाँ पर देख लेते हैं। सबसे फर्स्ट नंबर का आपको क्वेश्चन था औपचारिकता निभाने वाले की विशेषताएं। उसका आंसर था मरीज मरीज से हमदर्दी नहीं होना। सेकंड था सिर्फ सूरत दिखाने आना। सेकंड वाला क्वेश्चन था लेखक ने तय किया, लेखक ने क्या तय किया, आँख नहीं खोलना, चुपचाप पड़ा रहूँगा। थर्ड नंबर का क्वेश्चन था गद्यांश में से शब्द युग्म ढूंढकर लिखिए। उसका आंसर था थोड़ी बहुत एंड सेकंड था धीरे धीरे। ओके, फिर यहाँ पर क्वेश्चन था लिखिए, लिखिए क्या लिखिए, बच्चा। अब बच्चे का यहाँ पर लिंग परिवर्तन करना था तो उसका होता बच्ची एंड वचन परिवर्तन में यहाँ पर बच्चे। एंड फोर्थ नंबर का क्वेश्चन था जिसमें मरीज से मिलने जाते समय कौन कौन सी सावधानियाँ बरतनी चाहिए, इस विषय पर अपने विचार लिखिए। अब मरीज से मिलने के लिए हमें जाना है तो कौन कौन सी यहाँ पर सावधानियाँ बरतनी चाहिए कि उसे कुछ भी नुकसान ना हो, उसे उसके हालचाल पूछे और शब्दों में जब हम उसे संवाद करते हैं तो शब्दों में से उसको कुछ ठेस ना पहुँचे, ऐसी पूरी सावधानियाँ यहाँ पर बरतनी चाहिए उससे मिलने जाते समय। तो इसमें हमें ऐसा लिखना था अपने स्वमत में। और यहाँ पर सेकंड आ क्वेश्चन था, आ क्वेश्चन में फर्स्ट नंबर का क्वेश्चन था यहाँ पर फर्स्ट नंबर का कि सुहाग वाले गहने, यहाँ पर उत्तर था नथुनी टीका। ओ, ओके। एंड यहाँ पर गद्यांश में से प्रयुक्त शहरों के नाम, यहाँ पर रामनगर और बहादुरगंज। यहाँ पर सेकंड वाला क्वेश्चन था कि निम्नलिखित वाक्य उचित क्रम लगाकर लिखिए। यहाँ पर फर्स्ट नंबर का वाक्य था यहाँ पर पाँच ग्राम सोने के गहने आना। सेकंड नंबर का वाक्य था विदा होकर रामनगर आना। थर्ड नंबर का उत्तर क्रमांक था मुंह दिखाई में गहने मिले। एंड फोर्थ नंबर का आता बाबूजी अपनी अपनी पीड़ा न रोक सके। ओके। एंड यहाँ पर वचन परिवर्तन करने के लिए चार शब्द आए थे। देखिए रिश्ता का होता रिश्ते, दिन का होता दिनों, शादी का होता शादियाँ, मुसीबत का होता मुसीबतें। तो ये चार उसके आंसर थे। एंड यहाँ पर आपको चौथा स्वमत का प्रश्न था कि पारिवारिक सुख दुख में प्रत्येक क्षण प्रत्येक प्रत्येक का सहभाग, इस विषय पर 25 से 30 शब्दों में अपने विचार लिखे। अब यहाँ पर आपको कैसे लिखना होता कि पारिवारिक सुख दुख में प्रत्येक का सहभाग होना, मतलब अगर हम हैं तो हमारा भाई हमारा भी यहाँ पर परिवार परिवार में यहाँ पर शामिल होना इम्पोर्टेंट होता है, महत्वपूर्ण होता है। किसी भी सुख दुख में कोई भी यहाँ पर सुख हो या फिर दुख हो, हमें शामिल होना चाहिए। इस तरीके से आपको यहाँ पर पच्चीस पच्चीस से तीस शब्दों में लिख, लिखना होना था। और ठीक है, यहाँ पर ई वाला प्रश्न था जिसमें देखिए यहाँ पर ई वाला प्रश्न में से पहला प्रश्न था कि बापू की अटपट वाणी की विशेषताएं, उसका आंसर था उनकी साधना, उनका हृदय बोलता, उनका व्यक्तिमत्व बोलता, बोल हृदय में घुल जाना। ये चार यहाँ पर उसके ऑप्शंस थे। ठीक है, आप चेक कर लीजिए आपके कौन कौन से आंसर सही थे या फिर गलत थे। ओके, यहाँ पर सेकंड वाला क्वेश्चन था वाणी का महत्व, इस विषय पर 25 से 30 शब्दों में अपने विचार व्यक्त कीजिए। अब वाणी का महत्व किस तरीके से हम दे सकते हैं कि वाणी हमारे जीवन में अति महत्वपूर्ण है, क्योंकि वाणी के बिना हम किसी से संवाद नहीं कर सकते, वाणी के बिना हम अपने विचार प्रकट नहीं कर सकते, वाणी के बिना हम किसी को यहाँ पर जो भी हमारा टारगेट होता है, जो भी हमारे विचार बहुत ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने होते हैं, हम नहीं पहुंचा सकते। वाणी एक ऐसा मार्ग है, एक ऐसा संसाधन है जिसकी वजह से हम लोगों को, लोगों के मन जीत सकते हैं, उन पर प्रभाव डाल सकते हैं, एक अच्छा व्यक्तिमत्व हम हमारा बना सकते हैं। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर लिखना होना था। और यहाँ पर पद्य मतलब कि आपकी कविता थी, कविता में यहाँ पर देख लीजिए फर्स्ट नंबर का क्वेश्चन था जिसमें आपको पद्यांश में आए जल स्रोत। अब पद्यांश में म्हणजे मतलब कि कविता में जो भी जल के स्रोत थे जिससे पानी आता है वो लिखने थे। तो चार थे, नभ, नदी, तलावा और सरिता। ये चार ऑप्शन यहाँ पर हंड्रेड परसेंट करेक्ट थे। एंड यहाँ पर सेकंड वाला क्वेश्चन था, निम्न शब्दों के लिए पद्यांश में प्रयुक्त समानार्थी शब्द लिखे। यहाँ पर उत्तर था गगन का नभ, पर्वत का गिरी, बिजली का दामिनी और दुष्ट का यहाँ पर खल। ये चारों ऑप्शन यहाँ पर हंड्रेड परसेंट करेक्ट है। एंड यहाँ पर आपको फिर से यहाँ पर एक क्वेश्चन था कि उपर्युक्त पद्यांश की अंतिम चार पंक्तियाँ की सरल अर्थ लिखे। अब अंतिम चार पंक्तियाँ जो थी यहाँ पर देखिए, अंतिम चार पंक्तियाँ एक दो तीन चार, ये जो पंक्तियाँ थी इसका आपको भावार्थ लिखना था। जो भी आपकी कविता रही होगी ये है तो उसका आपको पूरा भावार्थ यहाँ पर लिखना था। आपने अगर क्या किया होगा कि एक एक लाइन का थोड़ा थोड़ा मीनिंग यहाँ पर लिखा होगा तो आपको दो मार्क्स के लिए था ये, एंड आपको यहाँ पर वन मार्क्स हंड्रेड परसेंट मिलेगा अगर आपने कुछ तो लिखा होगा तो। मैंने आपको पहले ही बोला था जो भी यहाँ पर पर्सनल रिस्पॉन्स मतलब कि सौ मत का प्रश्न आता है ना, तो वहाँ पर आप हंड्रेड परसेंट कुछ ना कुछ तो लिखिए, तभी आपको यहाँ पर मार्क्स हंड्रेड परसेंट मिलेंगे। ठीक है, आपने सॉल्व किया होगा मुझे कॉमेंट्स में ज़रूर बताइए। ओके, एंड यहाँ पर आपको आ प्रश्न था जिसमें आपको फिर से यहाँ पर देखिए गद्यांश था, ठीक है, गद्यांश में से प्रश्न आए थे उचित जोड़ियाँ लगाइए। ये क्वेश्चन थोड़ा अजीब था लेकिन बहुत ही इजी था। देखिए यहाँ पर जोड़ियाँ कैसी थी कि आपको जो पद्यांश दिया है उसी में से देखकर लिखना था। एंड यहाँ पर आपको हिंट भी दिए हुए थे। देखिए यहाँ पर अतिथि देव, हृदय, तेज, संयम, दान, भुजा, शक्ति, ये चारों ऑप्शन यहाँ पर ऐसे लिखने हो, हो आपको थे। ओके, इसके बाद यहाँ पर सेकंड वाला क्वेश्चन था यहाँ पर जिसमें उपसर्ग और प्रत्यय लगाकर नए शब्द तैयार कीजिए ऐसा बोला था। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर जो है नम्रता और यहाँ पर विनम्रता, ठीक है, नहीं विनम्र और विनम्रता, ये चार शब्द यहाँ पर, दो शब्द यहाँ पर लिखे थे उपसर्ग और प्रत्यय लगाकर। ओके, और यहाँ पर सेकंड वाला क्वेश्चन था कि निम्न शब्दों के लिए पद्यांश में आए विलो, एक मिनट, विलोमार्थी शब्द लिखे। देखिए यहाँ पर अज्ञान का ज्ञान हो गया, दानव का देव हो गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको थर्ड नंबर का क्वेश्चन जो पर्सनल रिस्पॉन्स नहीं है, पद्यांश की प्रारंभिक चार पंक्तियों का सरल अर्थ लिखिए। जो भी यहाँ पर आपकी पद्यांश था उसका यहाँ पर फर्स्ट चार जो लाइन थी उसका यहाँ पर आपको पूरा सरल अर्थ लिखना था, ठीक है। आपने लिखा होगा और आपको मार्क्स ज़रूर मिलेंगे। विभाग क्रमांक तीन था हमारा पूरक पठन वाला, जिससे हमें आठ मार्क्स यहाँ पर मिलने वाले हैं। यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन था कि एक शब्द, एक दो शब्दों में उत्तर लिखे। अब एक दो शब्दों में देखिए उत्तर कैसे है, इसका तिलक आया था। किसका तिलक आया था? मुखराम का। देखिए पहले ही लाइन में यहाँ पर जो है यहाँ पर उत्तर है, ठीक है। यहाँ पर आप देख लीजिए, आज बुद्धिराम के बड़े लड़के मुखराम का तिलक आया था, मुखराम का तिलक आया था। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए, द्वार पर बज रही थी शहनाई, बड़े हंडे में पक रही पक रही थी मसालेदार तरकाई। यानी यहाँ पर चारपाई पर विश्राम कर रहे थे। कौन कर रहे थे विश्राम? मेहमान विश्राम कर रहे थे चारपाई पर। यहाँ पर आपको पर्सनल रिस्पॉन्स पर एक क्वेश्चन था कि सांस्कृतिक परंपरा के संवर्धन में हमारा योगदान, इस विषय पर अपने विचार 25 से 30 शब्दों में लिखे। देखिए सांस्कृतिक परंपरा जैसे लोक नृत्य नृत्य हो गया, संगीत हो गया, जो भी यहाँ पर सांस्कृतिक हमारी परंपरा है उसे हमें संवर्धन उसका करना चाहिए। और जो संवर्धन करने के लिए यहाँ पर अलग-अलग हमें यहाँ पर कार्यक्रम आयोजित करने चाहिए, नृत्य के हो या फिर संगीत के हो, और इसी परंपरा को अखंडित तरीके से हमें यहाँ पर आगे बढ़ाना चाहिए, जिससे कि हमें यहाँ पर जो आने वाली पीढ़ी है उनको भी ये पूरा जो पारंपरिक हमारी संस्कृति है उसका पता चल सके। तो इस तरीके से हमारा क्या है कि हमें योगदान देना है पारंपरिक परम सांस्कृतिक परंपरा को संवर्धन करने में। योगदान कैसे देंगे? कार्यक्रम आयोजित करके। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर लिखना था। यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर फिर से आपको आ था, आ प्रश्न था, और इसमें यहाँ पर आपको देखिए आ में से पहला प्रश्न, ऐसे प्रश्न तैयार कीजिए कि जिनके उत्तर निम्न शब्द में हो। देखिए जीवन नैया, अब जीवन नैया एक ऐसा उत्तर आएगा, ऐसा उत्तर आएगा और ऐसा क्वेश्चन आप तैयार कीजिए। देखिए मझधार में कौन डोले, अब मझधार में कौन डोले? जीवन नैना। और देखिए फाल्गुन का क्या आएगा, रंग बिरंगे रंग लेकर कौन आया। यहाँ पर क्या होगा, रंग बिरंगे रंग लेकर संग कौन आया, इसका उत्तर क्या होगा, फाल्गुन। अब यहाँ पर सेकंड वाला क्वेश्चन था, वो भी पर्सनल रिस्पॉन्स का था कि जीवन एक संघर्ष है, इस पर अपने विचार 25 से 30 शब्दों में लिखे। जीवन एक संघर्ष है, इस विषय पर आपको लिखना था।
और देखिए जीवन एक संघर्ष है, इस पर आप कैसे लिखते कि जीवन सच में एक संघर्ष है, क्योंकि जीवन में जीने के लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है शिक्षा, और शिक्षा को प्राप्त करने के लिए भी हमें संघर्ष करना होता है। जैसे कि हम अभी बोर्ड परीक्षा दे रहे हैं तो बोर्ड परीक्षा देने के लिए हमें यहाँ पर कड़ी मेहनत करनी पड़ी है। तो जीवन जीने के लिए शिक्षा जितनी महत्वपूर्ण होती है तो शिक्षा प्राप्त करने के लिए हमें पूरी तरीके से यहाँ पर संघर्ष भी करना पड़ता है। तो इसका सरल मतलब यही हुआ कि शिक्षा प्राप्त करना है तो संघर्ष करना पड़ेगा, और संघर्ष करना मतलब अपने जीवन जो है वो संघर्षमय होता है। सिर्फ शिक्षा ही नहीं, बाकी जो भी हमारे ड्रीम्स होते हैं, मतलब स्वप्न होते हैं, उसे पूरा करने के लिए हमें जो है जीवन में संघर्ष करना पड़ता है। संघर्ष के बिना हम कोई कुछ भी हासिल नहीं कर सकते। तो जीवन एक संघर्ष है, सब कुछ चीज़ों के लिए संघर्ष यहाँ पर होता ही है। तो जीवन पूरा संघर्ष से भरा है, मतलब इस तरीके से आपको यहाँ पर लिखना था, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट था जो कि चौदह मार्क्स के लिए आपको यहाँ पर था। देखिए ये जो एग्जाम्पल है मैंने Telegram Group पर डाले थे, अभी भी आप अगर ज्वाइन नहीं हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको Telegram Group की लिंक मिल जाएगी, वहाँ पर आप ज्वाइन हो जाइए, ठीक है। जो भी यहाँ पर फिक्स क्वेश्चंस रहते हैं मैं यहाँ पर प्रोवाइड करता हूँ आपको, एंड इसका भी बेनिफिट आप ज़रूर लीजिए आने वाले पेपर्स का, ठीक है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर विभाग चार था, क्वेश्चन नंबर फोर, यहाँ पर देखिए निम्नलिखित वाक्य के अधोरेखित शब्द का शब्दभेद पहचान कर लिखिए। अब उसी का शब्दभेद क्या होता है कि पुरुषार्थी सर्वनाम। या सेकंड क्वेश्चन था यहाँ पर निम्नलिखित अवयव में से किसी एक अवयव का अर्थपूर्ण वाक्य में उपयोग कीजिए। हम दोनों का करेंगे। देखिए पहला था क्योंकि, अब क्योंकि का क्या आएगा, मैं स्कूल नहीं जाऊंगा क्योंकि मेरी तबीयत खराब थी, मैं स्कूल नहीं जाऊंगा क्योंकि मेरा दोस्त आज नहीं आ रहा, ठीक है। इस तरीके से आपको इस क्योंकि का यहाँ पर यूज करना था। एंड यहाँ पर पास, अब पास के दो अर्थ होते हैं। देखिए मैं पास हो गया, ठीक है, मेरे पास दस रुपये है। देखिए पास पास के डिफरेंट यहाँ पर मीनिंग आ रहे हैं, लेकिन कुछ तो अर्थ आ रहा है ना, बस वाक्य में अर्थ आना चाहिए उस शब्द का, ठीक है। एंड यहाँ पर आपको थर्ड नंबर का क्वेश्चन था संधि वाला, संधि विच्छेद वाला। यहाँ पर देखिए फिल इन द ब्लैंक्स थे थोड़े। यहाँ पर देखिए संधि विच्छेद था, परा प्लस अर्थ, उसका संधिभेद होता स्वर, स्वर संधि और शब्द होता परार्थ, ठीक है। एंड यहाँ पर या, और मैं आपको करना था सेकंड वाला सदाचार शब्द था, इसका संधि विच्छेद होता सत। देखिए सत होता ऐसा सत और प्लस आचार, और इसका होता व्यंजन संधि, ठीक है, सदाचार, ठीक है। एंड यहाँ पर आपको क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर फोर था, जिसमें आपको देखिए निम्नलिखित वाक्यों में से किसी एक वाक्य की सहायक सहायक क्रिया और मूल रूप, यहाँ पर आपको मूल क्रिया ढूंढनी थी और लिखनी थी। देखिए यहाँ पर दो वाक्य थे, दो वाक्य में आपको दी और चुका सहायक क्रिया आपको यहाँ पर थे। एंड यहाँ पर मूल क्रिया क्या थी, देना, मूल क्रिया क्या थी, देना, ऐसा आपको यहाँ पर लिखना था। कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइए आपने करेक्ट लिखा या फिर नहीं। यहाँ पर फाइव नंबर का क्वेश्चन था, निम्नलिखित क्रियाओं में से एक क्रिया का प्रथम तथा द्वितीय प्रेरणार्थक रूप लिखिए। ठीक है, अब देखा देखिए यहाँ पर क्रिया है देखना और भूलना, इसका हमें प्रथम प्रथम रूप एंड द्वितीय प्रेरणार्थक रूप लिखना है। देखिए देखना का क्या होगा, दिखाना देखवाना, भूलना का क्या होगा, भुलाना भुलवाना, एक करेक्ट है। इसके बाद यहाँ पर था निम्नलिखित मुहावरों का किसी एक मुहावरे का अर्थ लिखिए, उचित वाक्य में प्रयोग कीजिए, मतलब कि वाक्य में प्रयोग करना है। देखिए दाद देना, अब दाद देना मतलब क्या, कार्य या बात को प्रशंसनीय समझकर वाह वाह करना, मतलब दाद देना, वाह वाह करना, ठीक है, ऐसा था इसका अर्थ था। अब देखिए वाक्य में उपयोग कैसे, प्रयोग कैसा होता है, दाद देना मतलब अगर हम उदाहरण लेते हैं कि राजू ने कोई काम किया तो हम क्या कहते हैं कि राजू ने सॉरी एक मिनट, समीर ने राजू को दाद दी, ठीक है, मतलब समीर ने राजू के काम की यहाँ पर तारीफ की, प्रशंसनीय समझकर वाह वाह उसने की, मतलब समीर ने राजू को दाद दी, मतलब ऐसा आपको उपयोग करना था। उसके बाद मुंह लाल होना, अब मुंह लाल होना मतलब क्या, गुस्सा करना। अब गुस्सा करना क्यों, देखिए अगर किसी ने कुछ गलत मतलब वाक्य में उपयोग आपको यहाँ पर करना था। देखिए यहाँ पर हम करते समीर समीर गुस्से से लाल हो गया, राजू को देखकर समीर गुस्से से लाल हो गया, मतलब इस तरीके से आपको यहाँ पर वाक्य में प्रयोग करना था। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन था नाइन नंबर का। देखिए यहाँ पर आपको क्या करना था कि अपूर्व भूतकाल में इसका आपको फिर से वाक्य लिखना था। देखिए मेरी सबसे छोटी बहन पहली बार ससुराल जाएगी। अब यहाँ पर क्या होता वाक्य अपूर्व भूतकाल में कि मेरी सबसे छोटी बहन पहली बार ससुराल जा रही थी, अपूर्व भूतकाल, ठीक है, मतलब पूरा नहीं हुआ, अपूर्व भूतकाल, ठीक है, जा रही थी, जाएगी जाएगी के ठिकाने यहाँ पर आएगा जा रही थी, ठीक है। एंड सेकंड वाला था प्राण को मन से अलग करना पड़ा। अब पड़ा के ठिकाने सामान्य भविष्य काल आपको करना है, क्या आएगा, पड़ेगा, प्राण को मन से अलग करना पड़ेगा। एंड थर्ड नंबर का यहाँ पर था कि पूर्ण वर्तमान काल, वर्तमान काल लेकिन पूर्ण हो चुका था, इसने मुझे बहुत प्रभावित किया। अब इसका आएगा इसने मुझे बहुत प्रभावित किया था, ठीक है, इसका इस तरीके से आंसर्स आएंगे। एंड टेन नंबर का यहाँ पर आपको क्वेश्चन था, वन मिनट, टेन नंबर का आपको यहाँ पर क्वेश्चन था कि निम्नलिखित वाक्य का रचना के आधार पर भेद पहचान कर लिखिए। अब इसका जो है भेद आप देख देख लीजिए, यहाँ पर कॉमा है, मतलब दो यहाँ पर सेंटेंस है, वाक्य है, तो इसका आएगा मिश्र वाक्य। एंड यहाँ पर आप देखिए, आप एक बार सेकंड वाला क्वेश्चन देखिए कि निम्नलिखित वाक्यों में से किसी एक वाक्य को कोष्टक में दी गई सूचना का अनुसार परिवर्तन कीजिए। अब पहला वाला वाक्य था निषेधार्थ वाक्य आपको करना था। अब निषेधार्थ वाक्य मतलब निगेटिव सेंटेंस आपको यहाँ पर करना था। कैसे करते, देखिए लिखने से पहले तो मैंने पढ़ना शुरू, अब शुरू के बाद यहाँ पर आता नहीं एंड फिर किया था, मतलब लिखने के पहले मैंने तो पढ़ना शुरू नहीं किया था, ऐसा इसका उत्तर आता। एंड यहाँ पर विधानार्थक वाक्य आपको करना था एंड ये प्रश्नार्थक वाक्य यहाँ पर था। अब इसको विधानार्थक वाक्य कैसे करते हैं कि क्या लोग पहाड़ों पर घूमने का शौक रखते हैं, और क्वेश्चन मार्क था। इस पर आपको क्या नहीं चाहिए था, सिर्फ लोग पहाड़ों पर घूमने का शौक रखते हैं और क्वेश्चन मार्क भी नहीं चाहिए, सिर्फ वाक्य होता लोग पहाड़ों पर घूमने का शौक रखते हैं, यही होता तो आपका एकदम सही है। ओके, उसके बाद देखिए अठारह नंबर का क्वेश्चन, ग्यारह नंबर का कि निम्नलिखित वाक्य में किसी दो वाक्यों को शुद्ध करके लिखिए। अब जो तीन वाक्य दिए हैं उसे आपको शुद्ध करके लिखना है। पहला था पिताजी ने आंदोलनों से भाग लेने से रोकी। अब एक ऐसा वाक्य है, इसे हमें शुद्ध करना है कि पिताजी ने आंदोलन, आंदोलन, आंदोलन में भाग लेने से रोका, आंदोलन में भाग, भाग लेने से रोका, ऐसा आपको लिखना चाहिए था, ठीक है। एंड सेकंड था यहाँ पर यह पसीना किस लिए चाही है, तो यहाँ पर होता यह पसीना किस लिए चाहिए, ऐसा होता, ठीक है। थर्ड नंबर का होता मैं ड्राइवर से बुला लाए, ऐसा नहीं होता मैं ड्राइवर को बुला लाया, मैं ड्राइवर को बुला लाया, ऐसा आपका यहाँ पर उत्तर होता। और अभी सबसे महत्वपूर्ण यहाँ पर विभाग था, विभाग क्रमांक पाँच रचना विभाग, मतलब कि उपयोजित लेखन। इस पर मैंने स्पेशल आपको लाइव सेशन रखा था जो कि 26 मार्क्स के लिए था एंड सभी क्वेश्चंस मैंने आपको एक एक करके डिटेल में समझाए थे। तो यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन था पत्र लेखन का। अब पत्र लेखन देखिए, सबसे पहले मैं आपको इंपॉर्टेंट बताया था कि 10 पॉइंट्स, पता ढूंढना, डेट वगैरह सब कुछ, संबोधन, नि-, ओके, निवेदन जो भी रहता है सब कुछ यहाँ पर लिखना था। यहाँ पर उमा उमेश दो हज़ार, अ, दो सौ पाँच नेहरू मार्ग पुणे से नंदवंदन, नंदवंदन, नंदनवन कॉलोनी सातारा, ओके, ये था पहला एड्रेस में रहने वाले छोटे भाई मंगेश का राज्य स्तरीय निबंध प्रतियोगिता में प्रथम स्थान पाने के लिए उपलक्ष्यों को बधाई देते हुए पत्र लिखना था, ठीक है। मतलब आप क्या थे, उमा उमेश 205 नेहरू मार्ग पुणे से नंदनवन कॉलोनी, अ, सातारा, ये आपका एड्रेस हो गया। और आपको पत्र कि, किसे लिखना है, ये है अनौपचारिक पत्र, किसे लिखना है, आपके भाई मंगेश को। मंगेश को यहाँ पर पत्र लिखना है और उसे बधाई देनी है। विषय कौन सा है कि आपके भाई ने निबंध प्रतियोगिता में प्रथम स्थान प्राप्त किया है, राज्य स्तरीय प्रथम स्थान यहाँ पर प्राप्त किया है। तो यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड में पूरा एड्रेस आता, जो भी आपका मटेरियल आता है, डेट वगैरह, ईमेल आईडी एंड यहाँ पर, अ, बधाई देने का पूरा पूरा पैराग्राफ एंड लास्ट में आपका नेम, आपकी हस्ताक्षर, पूरा ईमेल आईडी आपका पूरा का पूरा लेफ्ट साइड में यहाँ पर आ जाता। ओके, तो आपने लिखा होगा सही में। ओके, उसके बाद यहाँ पर आपको चार क्वेश्चन तैयार करने थे। चार क्वेश्चन देखिए कैसे सिंपल मैं आपको बताता हूँ एक क्वेश्चन करके कि यस, अ, सर, अ, सी वी वेंकटरमन, अ, वेंकटरमन भारत के उन महान वैज्ञानिकों में से एक है जिन्हें उनकी रमन प्रभाव की खोज के लिए जाना जाता था। अब इसका प्रश्न कैसे तैयार किए, तो देखिए रमन प्रभाव की खोज के लिए किसे जाना जाता था, तो इसका उत्तर क्या आता कि रमन प्रभाव की खोज के लिए सर सी वी वेंकट, वेंकट रमन, इसका ऐसा उत्तर होता। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर पूरे चार क्वेश्चन तैयार करने थे, आपने किए होंगे आई थिंक, मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना। एंड यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट था वृत्तांत लेखन। वृत्तांत लेखन के मैंने आपको सात से आठ एग्जाम्पल दिए थे स्टूडेंट्स, ठीक है, लाइव सेशन में। देखिए यहाँ पर क्या करना था कि नेताजी विद्यालय औरंगाबाद में मनाए गए स्वच्छ स्वच्छता विभाग का साठ से अस्सी शब्दों में यहाँ पर वृत्तांत लिखिए, मतलब रिपोर्ट राइटिंग। अब स्वच्छता अभियान एकदम इजी वाला क्वेश्चन था आपके लिए। अब देखिए आपका क्या टाइटल क्या आता, स्वच्छता विभाग, स्वच्छता अभियान आपका ये टाइटल आता। टाइटल के बाद यहाँ पर डेट आती, डेट के बाद यहाँ पर क्या आता, नेताजी विद्यालय औरंगाबाद, और जो आता पूरा मतलब किस तरीके से हमने स्वच्छता की, पूरे स्टूडेंट्स मिलके हमने यहाँ पर छात्र छात्राओं मिलकर यहाँ पर पूरे तरीके से कचरा इकट्ठा किया। जो भी कचरे की गाड़ी आई थी उसमें हमने कचरा डाला, और जो भी यहाँ पर जहाँ सही जगह डालना था उसका हमने विलेवाट लगाया, मतलब इस तरीके से आपको लिखना था। ओके, तो रिपोर्ट राइटिंग पूरा यहाँ पर करना था। एंड उसके बाद यहाँ पर जो है कहानी लेखन, कहानी लेखन भी बहुत ही इजी थी कि मोहन और पिता सुखी परिवार, मोहन हमेशा मोबाइल पर, कान में ईयरफोन, माता पिता का मना करना, मोहन का ध्यान न देना, सड़क पार करना, कान में ईयरफोन, दुर्घटना, सीख। एंड जो एक कहानी थी ना बहुत ही इजी थी, मतलब मोहन और पिता, मोहन कुछ भी नहीं सुन रहा था, सिर्फ चौबीसों घंटे मोबाइल में रहता था, सिर्फ और सिर्फ गाने सुन रहा था। जो कॉर्ड थे वो ईयरफोन थे कान में लगाकर, और किसी भी की भी वो नहीं सुनता था। जब भी वो गांव में जाता था तो लोग उसे आवाज़ देते थे, लेकिन वो क्या था, ईयरफोन का पूरा मतलब दीवाना हो चुका था और ईयरफोन ही अपने कान में लगाकर हमेशा जाता था। तो उसका उसको भारी यहाँ पर मुबदला चुकाना पड़ा, उसका यहाँ पर एक्सीडेंट हो गया। एक गाड़ी ने उसे यहाँ पर सड़क में से पार करते हुए जा रहा था तो एक गाड़ी ने उसे टक्कर दे दी और उसका एक्सीडेंट हो गया, लेकिन बाल बाल वो बच गया, ज़्यादा कुछ नहीं हुआ। उसका जो पैर था यहाँ पर मुड़ गया। इस तरीके से आपको लिखना था। और इस कहानी से सीख ऐसी मिली कि किसी भी चीज़ का ज़्यादा यहाँ पर उपयोग नहीं करना चाहिए, वह अपने लिए हानिकारक होती है। तो इस तरीके से आपको पूरी यहाँ पर कहानी लिखनी थी। ओके, तो यहाँ पर पॉइंट्स दिए थे, वहाँ पर आपने लिखी होगी, कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइए। एंड यहाँ पर विज्ञापन लेखन, अब विज्ञापन लेखन में देखिए मैंने आपको लाइव सेशन में जो जो यहाँ पर प्रेजेंट था मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए, लाइव सेशन में आप प्रेजेंट थे। एंड मैंने आपको बताया था कि जो आपका कोरोना होगा, लॉकडाउन होगा, उस पर आपको हंड्रेड परसेंट एक क्वेश्चन रहेगा आपके उपयोजित लेखन पर। एंड यहाँ पर एक क्वेश्चन आया है फ्रेंड्स, हंड्रेड परसेंट मैंने गारंटी दी थी एंड क्वेश्चन आया। देखिए निर्मल सैनिटाइजर, सैनिटाइजर पर आपको क्वेश्चन आया। अब इसकी आपको क्या करनी है, ऐड करनी थी। भारत में निर्मित विषाणुओं से सुरक्षा, विभिन्न रंग और गंध, संपर्क व पता। मतलब क्या कि आपको यहाँ पर पॉइंट्स दिए गए थे, जो भी सैनिटाइज़र होगा उसका एडवर्टाइजमेंट हमें करना है। मैंने आपको क्या बताया था कि आपको क्या करना है कि एडवर्टाइजमेंट तैयार करने के लिए आप यहाँ पर पेंसिल से कोई ड्राइंग भी यहाँ पर निकाल सकते थे। अब ड्राइंग किस चीज़ का आप निकालते, ड्राइंग एक बॉटल का, बॉटल का क्यों बॉटल में एक यहाँ पर सैनिटाइज़र, ठीक है। अब सैनिटाइज़र का नाम भी यहाँ पर आता कि निर्मल सैनिटाइज़र, यहाँ पर आप लिख सकते थे बड़े अक्षरों में निर्मल सैनिटाइज़र। यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट लिख सकते थे, विषाणुओं से सुरक्षा, ओके, मेड इन इंडिया मतलब कि भारत में निर्मित, ओके, और अच्छा सुगंध यहाँ पर ऐसे आप लिख सकते थे। और यहाँ पर देखिए जो है कुछ आप जो है संपर्क और पता भी यहाँ पर आपने लगा सकते थे। मतलब इस तरीके से आपको पूरा एडवर्टाइजमेंट करना था, पूरा यहाँ पर ऐसा बॉटल, निर्मल सैनिटाइज़र, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट ऐसा लगाकर आपको एडवर्टाइजमेंट करना था। आपने किया होगा, मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। एंड लास्ट वाला क्वेश्चन था, अब क्या कहे लास्ट वाले क्वेश्चन का, नदी की आत्मकथा। लाइव सेशन में हमने इस पर ही ज़्यादा चर्चा की, मतलब नदी की आत्मकथा। मैंने कहा था आपको नदी की आत्मकथा, मैंने आपको बताया था कि मैं नदी हूँ, इस तरीके से कारखाने का पानी में मुझ में आता है, पूरा दुर्गंध हो जाता है, कोई भी मेरे पास नहीं आता, कचरा फेंकता है, मुझे कोई भी साफ़ नहीं करता। ऐसे मैंने लाइव सेशन में बताया था। आपने अगर सुना होगा तो हंड्रेड परसेंट कुछ स्टूडेंट्स ने कहा था मुझे कि हाँ नदी की आत्मकथा मैं पूरी तरीके से तैयार करके गया हूँ एंड हंड्रेड परसेंट गाइज नदी की आत्मकथा आई थी। एंड इससे भी इजी था नदी की आत्मकथा से कि मेरा प्रिय त्यौहार। देखिए फ्रेंड्स ये बहुत ही इंपॉर्टेंट था, अभी अभी होली हो चुकी है, आप सारा का सारा लिख चुके होंगे, बहुत लोगों ने होली ही लिखा होगा, मुझे ऐसा लगता है बहुत लोगों ने होली लिखा होगा। एंड मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि आपने लिखा होगा कि हमने इस तरीके से नेचुरल कलर से होली खेली, ऐसे रंग लाए, अपने फ्रेंड्स को लगाया, परिवार को लगाया, ऐसे सुख मतलब ऐसा किया वैसा किया, आपने हंड्रेड परसेंट होली ही लिखा होगा। मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। एंड यदि मैं अध्यापक होता, ये बहुत हार्ड क्वेश्चन था, लेकिन किसी ने लिखा होगा तो मुझे कमेंट्स में यहाँ पर ज़रूर बताइए। एंड फ्रेंड्स यहाँ पर ऐसे सॉल्यूशन होता है आपके हिंदी के पेपर का। एंड आगे जो भी पेपर आने वाले हैं उसके जो वीडियोज़ है आप चैनल पर अभी जाइए और चेक कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching the video.